Sanju की साहसिक पारी भी Rajasthan को ना बचा पाई, Delhi ने प्लेऑफ की उम्मीदें हैं जगाई। वेल, तो एक हमें दिलचस्प, एक रोचक और एक थ्रिलिंग इनकाउंटर Delhi कैपिटल्स और Rajasthan रॉयल्स के बीच देखने को मिला। और उससे भी बड़ी बात और उससे भी खास बात, उससे भी महत्वपूर्ण बात कि हमें गेंद और बल्ले के बीच प्रतिस्पर्धा देखने को मिली, जो T20 cricket में इस वक्त थोड़ा सा विलुप्त हो गया, खासकर इस ipl 2024 में। आज गेंदबाजों ने अपना जो हर दिखाया है तो वही स्किल सेट बल्लेबाज भी दिखाते हुए दिखे। हम बात करेंगे सभी के पारियों की, लेकिन जो संजू सैमसन ने ऐतिहासिक पारी खेली भैया वो काबिले तारीफ थी। बहुत बेहतरीन, बहुत ही बेमिसाल, बहुत ही अद्भुत, अविश्वसनीय, अविस्मरणीय पारी कप्तान संजू सैमसन ने खेली और एक तरफा चले, एकला चलो रे लेकर नारा वो चल रहे थे, लेकिन काफी नहीं हो पाया क्योंकि 222 रनों का टारगेट अपने आप में बड़ा होता है, मगर जी जान झोंका लड़ाई लड़ते रहे और दिखाया कि उनमें क्या काबिलियत है, मगर वो काफी नहीं हो पाया और Delhi कैपिटल्स ने मुकाबला अपने नाम कर लिया और अपनी प्लेऑफ की उम्मीदों को जगाया है। इस जीत के साथ अगर हम बात करें Delhi कैपिटल्स की तो वो पांचवें पायदान पर आ गए हैं, उनके 12 पॉइंट हो चुके हैं और यहां से वो भैया अगर अपने दो के दोनों बचे हुए मुकाबले जीत जाते हैं तो फिर 16 पॉइंटों तक पहुंच सकते हैं, यानी कि ये जीत Delhi कैपिटल्स के लिए जड़ी बूटी का काम करने वाली है और उनको प्लेऑफ तक का सफर भी तय करवा सकती है, क्योंकि ये जो जीत आई है एक कॉन्फिडेंस बूस्टर का काम करेगी। Rajasthan रॉयल्स टेबल टॉपर है, दूसरे स्थान पर है इस वक्त, और इतनी बड़ी टीम को हराना, इतनी कंसिस्टेंट टीम को हराना और इतने बड़े अंदाज में हराना 21-20 रनों से, यह दर्शाता है कि Delhi कैपिटल्स के लड़ाकों में भी दम है और वो जिस हिसाब से इस संस्करण में वापसी करते हुए दिखे हैं, पांच मैच पहले आखिरी पायदान पर थी Delhi कैपिटल्स और अब पांच मैच बाद वो पांचवें पायदान पर प्लेऑफ की लड़ाई लड़ते हुए दिख रहे हैं। यानी कि कुछ इन लड़कों ने किया है जो शुरुआती मुकाबलों में मिसिंग था, वो धीरे धीरे मोमेंटम हासिल करते हुए दिखे हैं और इस वक्त प्लेऑफ की लड़ाई लड़ते दिख रहे हैं। Delhi कैपिटल्स की तरफ से जो JakeFraserMcGurk का इस बैटिंग यूनिट में एडिशन हुआ वो खास रहा है, वो महत्वपूर्ण रहा है, उसने फायर पावर जोड़ा है। एक भैया कहते हैं ना, मछली तालाब को गंदा कर देती है, तो अब JakeFraserMcGurk के एडिशन से यह लग रहा है कि एक अच्छी मछली पूरे तालाब को अच्छा कर सकती है। वो फायर पावर, वो जो जज्बे और जोश की कमी थी इस टीम में, वो JakeFraserMcGurk ने ऐड किया है और जिस हिसाब से वो स्टार्ट देते हुए दिख रहे हैं पावर प्ले के ओवरों में, वो काबिले तारीफ है। आज के मुकाबले में जो दो इंपैक्टफुल पारियां आई, पहली JakeFraserMcGurk की जिन्होंने 19 गेंदों पर लगभग 50 रन ठोका, और जो दूसरी TristanStubbs की जिन्होंने अंतिम के तीन ओवरों में 50 रन बनाए, खासकर youzvendrachahal और संदीप शर्मा के खिलाफ जो अटैक किया उसने एडवांटेज दिया, उसने इस दिया Delhi कैपिटल्स को, और यही दो पारियां जीत और हार की अंतर रही। ये दो कंबाइंड एफर्ट आए किसके तरफ से, Delhi कैपिटल्स की तरफ से, तो संजू सैमसन अकेले चल पड़े थे।
अकेले वो जिताने का प्रयास कर रहे थे, अद्भुत पारी उन्होंने जरूर खेली, लेकिन वो काफी नहीं गुजर पाई, क्योंकि भैया जब कंबाइंड एफर्ट आता है और अकेले एफर्ट जब आता है तो उसमें अंतर होता है। अन्य बल्लेबाज यही उनका साथ जॉस बटलर देते हुए दिखते हैं, ryanparag के साथ लंबी साझेदारी वही हो गई होती, शिवम दुबे दूसरे एंड से तेज गति से रन बनाए होते संजू सैमसन के साथ मिलकर। जब संजू थोड़ा सा स्ट्रगल कर रहे थे बीच के ओवरों में, वहां शुभम दुबे अगर रिस्पॉन्सिबिलिटी लिए होते, दायित्व लिए होते तो चीजें बदल सकती थी। लेकिन फिर भी दिल्ली कैपिटल्स ने आज बेहतरीन बल्लेबाजी की, बेहतरीन गेंदबाजी की, RishabhPant की बेहतरीन कप्तानी रही। कब कुलदीप यादव को लगाना है ये RishabhPant को पता है और वो इंतजार कर रहे थे कुलदीप यादव के चौथे ओवर का पूरा वेट एंड वॉच कि संजू सैमसन कब आउट हो जाएं, शुभम दुबे भी कब यहां से चले जाएं। उसके बाद उन्होंने रॉबमैन पावेल और दूसरे विदेशी बल्लेबाज के खिलाफ कुलदीप यादव का प्रयोग किया और वहीं से पूरा मुकाबला खत्म कर दिया। तो कुलदीप यादव और AxarPatel ये दो स्टैंड आउट परफॉर्मर रहे बात करें गेंदबाजी विभाग में, और वहीं बात करें बल्लेबाजी में तो JakeFraserMcGurk, AbhishekPorel और TristanStubbs ने ये दिल्ली कैपिटल्स को मुकाबला जिताया है। खासकर JakeFraserMcGurk के एडिशन के कारण दिल्ली अब अलग टीम लड़, लग रही है और वो प्लेऑफ की लड़ाई लड़ते हुए दिख रहे हैं। अगर हम मुकाबले के स्कोर कार्ड की बात करें तो दिल्ली कैपिटल्स ने 221 रन बनाया, मैकगर्क ने 50, AbhishekPorel ने 65, TristanStubbs ने 41। गेंदबाजी में अश्विन के नाम 3 विकेट रहा, संदीप शर्मा के नाम 1, बोल्ट के नाम 1, चहल के नाम 1 विकेट रहा। Rajasthan रॉयल्स की बात करें तो 201 रन बना पाई, उनके तरफ से एकला चलो रे संजू सैमसन ने 86 रन और उसके अलावा कोई भी बल्लेबाज कुछ खास योगदान नहीं दे पाया। दिल्ली कैपिटल्स की गेंदबाजों की बात करें तो खालिल अहमद ने 2, 2 मुकेश कुमार ने 1, AxarPatel ने, कुलदीप यादव ने 2, 1 विकेट रासिक सलाम ने। लेकिन जो 3 ओवर में 25 और 4 ओवर में 25 रनों का स्पेल था, यानी 7 ओवरों में मात्र 50 रन देकर 3 विकेट स्पिनरों ने लिए, उन्होंने दिल्ली कैपिटल्स के लिए बहुत बड़ा योगदान दिया इस छोटी सी पिच पर, बल्लेबाजों के पिच पर, और मुकाबला दिल्ली कैपिटल्स को जिताकर उनकी प्लेऑफ की उम्मीदों को कायम रखा हुआ है। 12 पॉइंटों के साथ दिल्ली कैपिटल्स पांचवें स्थान पर है। अगले 2 मुकाबले जीतेंगे तो वो प्लेऑफ की लड़ाई में बने रहेंगे। कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा कि क्या दिल्ली कैपिटल्स प्लेऑफ में पहुंच सकती है या नहीं पहुंचेगी। मिलते हैं अगले रिपोर्ट में, तब तक आप अपना ध्यान दें, सुरक्षित रहें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें। जय हिंद, जय भारत।
अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करें और cricket से जुड़ी अन्य जानकारियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।